अगर आप अपनी शादी की हल्दी सेर्मेनी में गॉजस लुक पायना चाहती हैं तो यहां दिखाए गए फ्लॉरल ज्वैलरी जरूर ट्राइ करें तमनल से आपको पता चल गया होगा कि आज का जो वीडियो है उसमें मैं कुछ फ्लॉरल डिजाइन्स जॉलरी शेयर करने वाले हूँ जो की हल्दी सेर्मेनी के लिए यूज किया जाता है जूलरी एक ऐसी चीज होती है जो किसी भी लड़की की कुपसूरती को जादा निखार स्पेशली जब जूल्टी ताजे फूलों से यानि की फ्रेश फूलों से बनी हो तब बात ही कुछ और होती है अजकल ये डिजाइन्स मारकेट में काफी डिमांड में है और काफी ट्रेंड में है वाइट यलो पपल पिंकी श्टोन में बनने वाली ये जूलरी अपकी मेंने के लिए परफिक्ट लूक दे सकती है खुबसूरत और ताजे फूलों की फ्लॉरल जूलरी हल्दी की रसम में होने वाली दुलहन के श्रुंगार में चार चान लगाने के लिए काफी है आप सिर्फ इसे हल्दी से रमेने के लिए नहीं बलकि अलग-अलग रसमें जो सबसे अलग लुक भी देती है डिफ्रेंट डिफ्रेंट फूलों से बने इस फ्लॉरल जूलरी में नेकलेस, मांगटेका, जुमके, ब्रेसलेट, हाथ फूल और टियारा काफी आकरशुक यानि की एट्रेक्टिव लुक देते हैं कई लोगों को लगता है कि फूलों से बने जूलरी ज्यादा टाइम तक नहीं डिक पाती लेकिन ऐसा नहीं है आप इसे फ्रीज में तीन दिन तक रख सकते हैं स्टोर करके फ्लॉरल जूलरी का सेट मिलता है और ये जूलरी सेट बनाने में ज्यादा समय नहीं लगता और ये एक दिन में बन कर तयार हो जाता है इस ज जैसमेन, कंद, गुलाब, और्केट जैसे फूलों का सबसे ज्यादा इस्तमाल किया जाता है और इन में ज्यादा तर छोटे फूल दिखेंगे आपको क्योंकि इन फूलों से ज्वैलरी आसानी से बन जाती है इन ज्वैलरी को हल्दी, महंदी, संकरांथ, फेस्टिवल, कॉक् इन फूलों से बनाई हुई ज्वैलरी भी होती है तो वो भी आप देख सकते है अगर आपको आपको आटिफिशल फूल चाहिए तो आप मार्केट से ले सकती है अभी तो ये काफी डिमांडिंग है तो बहुत सारी वराइटे आपको इसमें देखने को मिलेगी आई होप आ अगर पसंद आता है तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती है आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ तिल देन टेक केर बाबाए